हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम कृतिका है। अभी फ़िलहाल मैं दिल्ली गवर्नमेंट में एक प्राइमरी टीचर हूँ। इससे पहले मैं केंद्रीय विद्यालय में प्राइमरी टीचर थी। देखिए फ्रेंड्स, मेरी जो फर्स्ट पोस्टिंग हुई थी as a permanent teacher in K वो केरला में हुई थी। चार साल मैंने वहाँ काम किया, उसके बाद मैं दिल्ली आ गई, ठीक है। तो फ्रेंड्स, लेकिन उससे पहले उससे पहले मैंने केवी के कॉन्ट्रैक्ट के लिए भी इंटरव्यू दिया था। उससे मतलब काफ़ी पहले, जैसे ही मेरी डाइट का मतलब जब मैंने ईटी की, उसका सेकंड ईयर कंप्लीट हो गया था, मेरा सी टेट का रिजल्ट आ गया, मैंने सी टेट दिया, उसके बाद सी सेट का रिजल्ट आ गया। उसके बाद मुझे पता चला कि केशवपुरम, दिल्ली में एक जगह है केशवपुरम, वहाँ पे केवी का स्कूल है, वहाँ पे इंटरव्यू हो रहे हैं, मतलब न्यूज़पेपर में मुझे पता चला। तो मैंने अपनी फ्रेंड से बात की और मैं वहाँ इंटरव्यू देने के लिए चली गई। तो फ्रेंड्स, एक तो मैं फर्स्ट मेरा एक्सपीरियंस, अब तो यूट्यूब पे और बहुत सारे लोग हैं आपको गाइड करने के लिए, जैसे कि मैं आपको बता देती हूँ कि ऐसा होगा ऐसा होगा, आप पहले से ही अपना माइंड प्रिपेयर करके जाओगे, ठीक है। उस टाइम पे फर्स्ट टाइम जब मैंने कॉन्ट्रैक्ट के लिए इंटरव्यू दिया था, मैं परमानेंट वाली बात नहीं कर रही, परमानेंट टाइम पे बात नहीं कर रही, कॉन्ट्रैक्ट वाली बात कर रही हूँ। जब मैंने वो इंटरव्यू दिया था तो मुझे कुछ भी नहीं पता था कि इंटरव्यू में क्या होता है, क्या पूछते हैं, मतलब मेरे को भी कुछ नहीं पता था, मेरी फ्रेंड्स को भी। उस उसी साल मैंने अपनी सेकेंड ईयर कंप्लीट ही किया था, ठीक है। मैं वहाँ इंटरव्यू देने गई, उस स्कूल में दो सीट्स थी पीआरटी की, ठीक है, और मतलब इतने सारे स्टूडेंट्स, मतलब इतने सारे एस्पिरेंट्स आए हुए थे, मतलब थाउजेंड प्लस स्टूडेंट्स थे वहाँ पर इंटरव्यू देने के लिए, ठीक है। बहुत ज़्यादा भीड़ थी। मैं अपनी फ्रेंड्स के साथ वहाँ गई। उसके बाद क्या हुआ, एक तो जब जो आफ्टरनून से पहले वाला जो सेशन होता है ना, जो पैनल मेंबर्स होते हैं वो तब बहुत इंटरेस्ट से आपका इंटरव्यू लेते हैं, और आफ्टरनून के बाद लंच टाइम के बाद तो आपका इंटरव्यू लिटरली हार्डली मतलब पाँच मिनट दस मिनट ऐसा होता है। वो ना वो भी थक जाते हैं इंटरव्यू लेते लेते, तो वो ज़्यादा टाइम आपको नहीं देते, ठीक है। तो हम लोग वेट कर रहे थे। मेरा जो इंटरव्यू कॉन्ट्रैक्ट वाले टीचर का जो इंटरव्यू था वो लंच टाइम के बाद वाला था, ठीक है। तो मुझे कुछ भी नहीं पता, मैं बस बैठी हूँ। तो जो लोग इंटरव्यू दे के बाहर आ रहे थे ना सुबह से, तो मैं उनसे पूछ रही थी कि क्या पूछ रहे हैं, सब लोग पूछ रहे थे क्या पूछ रहे हैं अंदर। तो इतना तो वो बता रहे थे कि पढ़वा के देख रहे हैं और एक पोएम पूछ रहे हैं और इंट्रोडक्शन पूछ रहे हैं, ये तीन चीज़ें। अब मुझे कुछ नहीं पता था, तो मैंने बाहर बैठे बैठे अपने इंट्रोडक्शन के लिए कुछ लाइनें प्रिपेयर कर ली, ठीक है। और मैंने एक पोएम, एक हिंदी की पोएम, एक इंग्लिश पोएम याद कर ली, और उससे मुझे क्या बता सकती हूँ मैं वो भी मैंने याद कर लिया। उसके बाद मेरा इंटरव्यू हुआ, मतलब मेरा नंबर आया, मैं अंदर गई। फिर क्या हुआ फ्रेंड्स, उन्होंने फर्स्ट मेरा इंट्रोडक्शन के लिए मुझे बोला। अब उसी वक्त मैंने प्रिपरेशन की थी, तो आप सोच सकते हैं मेरा इंट्रोडक्शन कैसा मैंने दिया होगा। तो मैंने जैसे जैसे अपना इंट्रोडक्शन दे दिया। उसके बाद उन्होंने मुझसे पूछा कि आप एक पोएम सुनाइए इंग्लिश में। तो मैंने five little monkeys jumping on the bed ऐसे करके एक पोएम है, वो पोएम सुना दी। उसके बाद उन्होंने मुझसे पूछा इस पोएम से आप क्या पढ़ा सकते हैं, तो मैंने बता दिया कि इस पोएम से मैं माइनस सिखा सकती हूँ कि फाइव लिटिल मंकीज़ में से एक मंकी चला गया तो फोर बचे, फोर में से एक चला गया तो थ्री बचे, ऐसे करके। उन्होंने बोला ओके। और एक बात फ्रेंड्स, वो ना इंग्लिश में ही बोल रहे थे, बट मैं मोस्ट ऑफ मतलब ज़्यादा मैं हिंदी में बोल रही थी, इंग्लिश तो मैं बहुत ही कम यूज़ कर रही थी, बहुत ही कम, क्योंकि फर्स्ट टाइम ज़्यादा इंग्लिश इतना फ्लुएंट नहीं, तो बहुत ही कम यूज़ कर रही थी, कुछ नहीं पता। उसके बाद उन्होंने मुझे एक क्वेश्चन पूछा कि एक बच्चा है जो लास्ट में बैठा है, ठीक है, वो बहुत ज़्यादा शरारती है, उसके पास एक रबर की छिपकली है, उस छिपकली से वो क्लास के बाकी बच्चों को डरा रहा है, ठीक है। तो आप उस टाइम पे क्या करोगे? आप उस क्लास में बहुत ज़्यादा शोर हो गया है, इस वजह से सब बच्चे डर रहे हैं, बहुत ज़्यादा चिल्ला रहे हैं, उस टाइम पे आप क्या करोगे? उसके बाद जैसे उन्होंने मुझे वो क्वेश्चन बोला ना, उसके बाद जस्ट उन्होंने मुझे क्या बोल दिया कि इस क्वेश्चन का आंसर आप इंग्लिश में एक्सप्लेन कीजिए, ठीक है। तो मैं जब उन्होंने इंग्लिश में एक्सप्लेन करने के लिए बोला, हिंदी में तो मैं फिर भी थोड़ा बहुत बोल देती, पर इंग्लिश में मैं एक्सप्लेन नहीं कर पाई, ठीक है। और इंटरव्यू के उससे पहले भी वो मुझे बार बार क्या बोल रहे थे, आप इंग्लिश में बोलिए, आप इंग्लिश में बोलिए, ठीक है। इसीलिए क्योंकि मैं उसके बाद में जब ज़्यादा नहीं बोल पाई तो उन्होंने मुझे thank you बोल के बाहर भेज दिया और तब मेरा सिलेक्शन जो है मेरे कॉन्ट्रैक्चुअल में नहीं हुआ था। इसलिए मैं परमानेंट जब मेरी जॉब का सिलेक्शन हुआ तो मैं अच्छे से प्रिपेयर करके गई थी कि हाँ अब तो मुझे अच्छे मार्क्स लेने ही हैं। और मैं मोस्ट ऑफ द टाइम वहाँ क्या कोशिश कर रही थी कि मैं इंग्लिश में बोलूँ, क्योंकि मैं एक बार ये सब चीज़ें देख चुकी थी, ठीक है। इसीलिए मैं अपनी हर वीडियो में आपको क्या बोलती हूँ कि ना अभी आपके पास टाइम है, शीशे के सामने खड़े होके बोलो, ऐसे बोलो, ऐसे बोलो, बाइलिंगुअल बोलो, इंग्लिश में ट्राई करो, इंग्लिश में ट्राई करो, क्योंकि मैं ऑलरेडी एक बार ऐसा देख चुकी हूँ, ठीक है फ्रेंड्स। तो इससे मतलब मैं इंग्लिश के बारे में देख चुकी थी, इसलिए मैं आपको ज़्यादातर इंग्लिश यूज़ करने के लिए बोलती हूँ। ये मेरा कॉन्ट्रैक्चुअल इंटरव्यू का एक्सपीरियंस था और इसमें मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ था। तो मैं ये चाहती हूँ कि जो गलतियाँ मैंने की ना उस टाइम पर, वो गलतियाँ बहुत सारे लोगों का हो सकता है ये फर्स्ट एक्सपीरियंस हो इंटरव्यू का जब आप दोगे, ठीक है। तो इसलिए मैं सोचती हूँ कि जो गलतियाँ मैंने उस टाइम पे की ना अपने फर्स्ट, बिल्कुल फर्स्ट टाइम पे, वो गलतियाँ आप इस टाइम पे ना कर दो, ठीक है। तो इसलिए मैं आपको बताती रहती हूँ कि आपको क्या करना है क्या नहीं करना है, क्योंकि जब मैं सेकंड टाइम, मतलब जब मैं अपने परमानेंट जॉब के बाद गई थी ना इंटरव्यू देने, तो मैंने अपने पूरे कॉन्फिडेंस से मतलब इंग्लिश में बोला, तो मतलब मेरे मार्क्स आपको पता है, मेरे को 56 मार्क्स मिले उस इंटरव्यू में और वो मेरा अच्छा गया। इसलिए इंग्लिश हो सकता है आपको ना हो तो आप बाइलिंगुअल यूज़ करना, बट करना यूज़ ज़रूर, ठीक है फ्रेंड्स। और आप कॉन्ट्रैक्चुअल जॉब क्या है, केवी में कॉन्ट्रैक्चुअल जॉब हर साल निकलती हैं, फरवरी में निकलता है, निकलती हैं उनकी जो जॉब्स हैं फरवरी और फरवरी और मार्च में इंटरव्यू चलते हैं। अब ना कुछ स्कूलों पे डिपेंड करता है, कुछ स्कूल तो रिटर्न एग्जाम भी लेते हैं, छोटा सा रिटर्न एग्जाम भी लेते हैं, कुछ स्कूल सिर्फ इंटरव्यू लेते हैं, ठीक है। इसके बारे में आपको के वी एस की ऑफिशियल साइट्स पे पता चल चल जाता है ईजिली। आप के वी एस की ऑफिशियल साइट खोलोगे ना, वहाँ पर आप रीजन में जब जाओगे, फिर रीजन में जैसे आप मान लो आप चंडीगढ़ रीजन में स्कूल देख रहे हो, आप चंडीगढ़ में कहीं रहते हो, ठीक है, आप चंडीगढ़ रीजन डाल दोगे उसमें सारे स्कूलों के नाम आ जाएंगे, और उन स्कूलों की जब ऑफिशियल वेबसाइट खोलोगे ना आप, तो उसमें पता चल जाएगा कि किस स्कूल में इंटरव्यू है, कौन सी डेट को है, कब है, सब कुछ डिटेल सब वो के वी एस की साइट पे प्रोवाइड कराते हैं। तो फरवरी और मार्च में इंटरव्यू चलते हैं, ठीक है। तो आप ध्यान रखना कि आप मतलब ऐसी चीज़ें ना अच्छी रहती हैं, आपके परमानेंट के लिए बहुत हेल्प करती हैं कि आपने पहले भी इंटरव्यू का आपको एक्सपीरियंस हो तो। अब नहीं है कोई बात नहीं, आपको गाइड करने के लिए हम लोग हैं, बता रहे हैं कि ऐसा करो ऐसा करो। तो आई हो, I hope आपका इंटरव्यू अच्छा ही रहेगा, ठीक है। और आने वाली वीडियोज़ में मैं और भी आपको केवी के इंटरव्यू के बारे में बताती रहूँगी। Thank you.